पतंजलि के बारे में आप सभी ने सुना ही होगा। आज पतंजलि के एक प्रोडक्ट Swasari Syrup के बारे में चर्चा करते हैं और उसके फ़ायदे और नुकसान को जानते हैं। आप सभी का स्वागत है News4Social में। पतंजलि दिव्य स्वसरी प्रवाही सिरप फेफड़ों की कोशिकाओं को सक्रिय करती है। यह श्वसन तंत्र और फेफड़ों की सूजन को कम करता है। इसके उपयोग से फेफड़ों में जमा कफ का निष्कासन आसान हो जाता है। यह एक प्रभावी ayurvedic दवा है जिसका उपयोग अस्थमा के इलाज के लिए किया जाता है। यह सांसों के अटैक से राहत दिलाता है। सांस की अन्य समस्याओं के इलाज के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। यह एक सुरक्षित और प्राकृतिक तरीके से श्वसन रोगों का इलाज करता है और यह सुनिश्चित करता है कि फेफड़े कुशलता से कार्य करें। यह श्वसन कोशिकाओं को पोषण भी प्रदान करता है। यह कई औषधीय जड़ी बूटियों से तैयार किया जाता है जो इन बीमारियों के लक्षणों में राहत प्रदान करने में मदद करते हैं। अगर इसकी खुराक की बात करें तो इन स्थितियों से पीड़ित रोगियों को दिन में दो या तीन बार एक चम्मच या पाँच बार Swasari प्रवाही का सेवन करना चाहिए। वे दो चम्मच तक खुराक बढ़ा सकते हैं। यदि लक्षण गंभीर हैं तो दिन में दो या तीन बार इसे लिया जा सकता है। खुराक को शहद के साथ मिश्रित एक गिलास गर्म पानी के साथ लिया जा सकता है। दवा को भोजन से आधे घंटे पहले या बाद में लिया जाना चाहिए। लेकिन आपको पहले यह बता देते हैं कि अगर आप यह दवा लेते हैं तो उससे पहले डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लीजिएगा। अगर Patanjali Swasari Syrup के फ़ायदों की बात करें तो यह दमा, अस्थमा फेफड़ों को प्रभावित करने वाली एक पुरानी बीमारी है। यह सांस की तकलीफ़ का कारण बनता है। यह एक एलर्जी की स्थिति है जिसका अर्थ है लक्षणों को ट्रिगर किया जाता है जब शरीर उन पदार्थों के संपर्क में होता है जिससे व्यक्ति को एलर्जी होती है। यह प्रतिरक्षा प्रणाली द्वारा अंतर्जित प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप ब्रोंची और ब्रोंकोलस में मांसपेशियों के कसन के कारण होता है, जिसके कारण इन वायु मार्गों के माध्यम से हवा का मार्ग श्वास प्रश्वास तक सीमित रहता है। दिव्य स्वसरी प्रवाही वायु मार्गों को शिथिल रखकर इन लक्षणों में राहत प्रदान करने में सहायता करती है। इसके अलावा फेफड़ों के संक्रमण, सामान्य जुकाम, और गले में खराश, अगर गले में खराश बहुत परेशानी का कारण बनता है तो रोगियों की नियमित गतिविधियों को प्रभावित करता है। दिव्य स्वसारी प्रवाही गले पर सुखदायक कार्रवाई का उत्पादन करके असुविधा को कम करने में मदद करता है। आपसे बताना चाहेंगे कि जब भी, भी आप दवा लेते हैं तो किसी विशेषज्ञ से संपर्क ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि यह जानकारी सामान्य जानकारी के आधार पर आपको दी गई है। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नमस्कार।